जिन्दगी में दो लोगों का होना बहुत जुरूरी है एक स्रीक्रिशन जो ना लड़े फिर भी जीत पक्की कर दे और दूसरा कारण जो हार सामने हो फिर भी साथ ना छोड़े तु करता वही है जो तु चाहता है होता वही है जो मैं चाहता हूं तो कर वही जो मैं चाहता हूँ फिर होगा वही जो तू चाहता है स्री कृष्ण कहते हैं कि जनम लेने वाले के लिए मृत्य उतनी ही निश्चित है जितना की मृत्य होने वाले के लिए जनम लेना इसलिए तो आपरी हारे है उस पर शौक मत करो कोई कुछ भी कहे बस अपने आपको शान्त रखो क्योंकि सूरज कितना भी तेज के नहो समुदर सुखाता नहीं है जहां आपकी कोई कीमत नहीं वहाँ पर रुकना अनुचित है चाहे वो किसी का घर हो या किसी का मन जब कोई हाथ या साथ दोनों ही छोड़ दे तो कुदरत कोई न कोई अंगली पकड़ने वाला बेज देता है और उनी का नाम है काना जो मन को नियंतरित नहीं करते उनके लिए वह सत्रू के समान कार्य करता है सिर्फ दुनिया के सामने जीतने वाला भी वीजेता नहीं होता बलकि किन रिस्तों के सामने कब वह कहां हारना है वह जानने वाला भी वीजेता होता है जो लोग बुद्धी को छोड़ कर भावनाओं में बह जाते हैं उन्हें हर कोई मुर्ख बना सकता है वक्त से पहले मिली चीज अपना मुल्य खो देती है और वक्त के बाद मिली चीज अपना महत्व आत्मा पुराने सरीड को वैसे ही छोड़ देती है जैसे मनुश्य पुराने कपड़ों को उतार कर नए कपड़े धारन कर लेता है जैसे जल में तेरती नाव को तो फान उसे अपने लक्षे से दूर ले जाता है ठीक वैसे ही इंद्रिय सुख मनिश्य को गलत रास्ते की ओर ले जाता है आपका विश्वास एक परवत को भी खिसका सकता है लेकिन आपके मन का संदे दूसरा परवत खड़ा कर सकता है हमारा खुद पर विश्वास होना बहुत ही जुरूरी है क्योंकि हम अपने रास्ते पर खुद चलते हैं वक्त कभी भी एक जिसा नहीं रहता उन्हें भी रोना पड़ता है जो बेवज़े दूसरों को रूलाते हैं अपनी इच्छा शक्ती के महद्यम से अपने आप को नई आकरती प्रदान करें कभी भी स्वेम को अपनी आत्म इच्छा से अपमानित ने करें इच्छा एक मतर स्वेम का मित्तर होता है और इच्छा ही स्वेम का एक मतर सत्रू अपनी पीडा के लिए संसार को दोस मत दो, अपने मन को समझाओ, तुमारे मन का परिवर्तन ही तुमारे दुखों का अंत है खुद को कमजोर कभी नहीं समझना चाहिए, अगर आप गिरते हो तो उठने का प्रियास करो, पूरी निष्टा से अपने कर्तव्य एवं करम को निवहाओ धेरिये रखिए कभी कभी आपके जीवन में सबसे अच्छा पाने के लिए सबसे बुरे दोर में गुजरना पड़ता है